जब जब मोदी डरता है जब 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 जबादי कर दोपी भती है है लगाए रज टौान्टी और खुट्ट अ कर दो कि दो दो कि दो हम कर दो दोग्र weld और आजने कर दो 30 खिए। भंगने दो पसे संट भाइं मैं जो रहाएं झाल को कि दो हम की तो इन्नावार! इन्नावार! हां सुमारे साथे! सिल्दा आवार! जिल्दा आवार! वह देले देगारोंसे! वह देले देखोनसे! वाबा! वाबा! तो इसकी चिंता आपको ने होनी चाहिए, आपको वो चिंता होनी चाहिए, कि क्या हो रहा है देश में, वो तो नहीं है, हमको पता है मोदी जी के गोदी में बैटके काम करने वाले हमने पिछले आठ सालों से हम देख रहे हैं, अगर इस देश में जंबुरियत, इस देश में अगर लोकतंत कायम रखना है, क्योंकि अब लोकतंत है या नहीं है, यह बड़ा प्रशीन जन्ता के सामने है, हमारे सामने, इन्हें देश बर्बाद हो रहा है, उसकी नहीं है, ठीक है, नए नए आते हैं बंबु लेके, तो हमने बहुत सारे देखे हैं, बाल काले की हुमें, चालिस साल में यहाँ काम करता हूँ, और जबीन पर काम करता हूँ, आसमान से नहीं आता हूँ, तो यह जिस तरह से गांदी फैम मंत्रिया मालिक थोड़िये इस देश को पुरा परबादी के कगार पे है और खुद 8000 करोण का प्लेन लेके यह तो इस देश में कभी भी नहीं हुआ शर्मानी चाहिए इस बात की देश का गरीब मर रहा है देश की जनता मर रही है देश का युवा मर रहा है उसके पास खाने के लिए कुछ ने उसके पास नोकरी नहीं है सारी नोकरिया नरेंद्रमोदी खा चुके है करोडो नोकरिया इस देश की पिछले 3-4 सालों में बरबाद कर चुके है 70 साल में क्या किया कॉंग्रेस को पूछने वाले नरेंद्रमोदी 8 साल से देश बेच रहे है और खुद कह रहे हैं मैं खाता नहीं और खाने नहीं देता इनके जैसे कुछ लोग है वो लगे हुए उनके तलवे चाटने हम नहीं चाटेंगे हम इसके खिलाफ संगर्ष कर रहे हैं रस्ते पर कर रहे हैं लोगों के साथ है करोना जब हुआ था तब कौन था तब मौंदी जी ने तो हाथ खड़े कर दिये यह वही जनता है यहां हम आये थे हमारे उपर केसे सुए हमारी सरकार होते हुए यह यह जो आवाज है यह आवाज आम आदमी की है यह आवाज जनता की है कॉंग्रेसियों के तो ही है पर अगर उसको इस तरह से राजनीतिक पलडे में अगर कोई तोलता है तो वह बात सही नहीं है यह मैं कहने जा रहा हुए